जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। एसएसबी सशस्त्र सीमा बल 2021 के admit card कब जारी किए जाएंगे, ऑनलाइन लिस्ट कब तक आएगी, प्रवेश पत्र का लिंक जारी कर दिया गया है, ए टू जेड जानकारी admit card से लेकर परीक्षा तक की दूंगा। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। यदि वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकॉन होगा उसको भी दबा लें। इससे आने वाली नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं एसएसबी की ऑफिशियल साइट पर हूं, तो आप लोग देख सकते हैं कि admit card का लिंक भी जारी कर दिया गया है, बट रोल नंबर के माध्यम से ही आप admit card download कर पाएंगे। बिना रोल नंबर के आप अपना admit card download नहीं कर पाएंगे। लेकिन रोल नंबर अभी तक तो आया ही नहीं है, तो आप अपना admit card कैसे डाउनलोड कर पाएंगे और कैसे देख पाएंगे, ये भी तो बात है। तो गाइस, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि सिर्फ और सिर्फ 5 से 10 दिन देख लीजिए, 5 से 10 दिन के बाद इसका लिंक जो है वो जारी कर दिया जाएगा। फिर आप अपना रोल नंबर के माध्यम से और रजिस्ट्रेशन नंबर के माध्यम से अपना admit card download कर पाएंगे। ज़्यादा नहीं, 5 से 10 दिन का समय लगेगा इसमें, 5 से 10 दिन का, ज़्यादा नहीं लगेगा, सिर्फ 10 दिन का समय लगेगा। 5 से 10 दिन, 5 से 10 दिन के अंदर इसका लिंक जारी कर दिया जाएगा और आप रजिस्ट्रेशन नंबर के माध्यम से भी अपना admit card download कर पाएंगे। अब बहुत से बंदे ये बोलेंगे कि ये फेक है, तो चलिए भैया मान लेते हैं कि ये फेक है। अगर ये फेक है तो ये क्या है, एसएसबी की ऑफिशियल साइट, और ये क्या है, admit card का लिंक। यदि आपको अपना रोल नंबर मालूम है तो आप जस्ट अभी रोल नंबर डालकर अपना admit card download कर पाएंगे, बट ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि आपको रोल नंबर पता ही नहीं होगा। तो देखिए, 5 से 10 दिन के अंदर इसका लिंक जारी कर दिया जाएगा, लिंक एक्टिवेट कर दिया जाएगा। लिंक एक्टिवेट हो, होने के बाद आप अपना admit card registration number से भी डाउनलोड कर पाएंगे। अब बात आती है कि इसकी ऑनलाइन लिस्ट ये कब तक जारी की जाएगी। सो गाइस, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इसकी जो ऑनलाइन लिस्ट है 15 तारीख से 20 तारीख के बीच में इसकी ऑनलाइन लिस्ट जारी कर दी जाएगी। तो छोटा सा वीडियो था आप लोगों के लिए, तैयार तैयारी कर लीजिए और कमर कस लीजिए अपनी, फिजिकल देने के लिए आप तैयार हो जाएं, ठीक है। पीटी और एसटी के admit card जारी कर दिए गए हैं, तो देख सकते हैं आप लोग, इसका जो admit card की admit card का जो लिंक है रोल नंबर के माध्यम से जारी कर दिया गया है। बात आती है कि रजिस्ट्रेशन नंबर के माध्यम से admit card कब तक निकल पाएंगे, तो मैंने आपको बता दिया है, ज्यादा नहीं, 5 से 10 दिन। 5 से 10 दिन के बाद आप अपना admit card download कर पाएंगे। उसका जो लिंक है एक्टिवेट कर दिया जाएगा, उसके बाद आप रजिस्ट्रेशन नंबर के माध्यम से अपना admit card download कर पाएंगे। फिलहाल आप अभी तो फिलहाल एग्जाम की बात छोड़ दीजिए कि एग्जाम कब होगा, एग्जाम एग्जाम की तो बात की बात है।
फिजिकल कब तक होगा ये सोचिए, और फिजिकल में आप पास कैसे होंगे। तो अभी से आप प्रैक्टिस स्टार्ट कर दीजिए। प्रैक्टिस में आप क्या जाएगा, रनिंग, ऊंची कूद, लंबी कूद, हाइट कैसी है आपकी, सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। तो अभी से आप प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दीजिए, मैं आपको यही बोलूँगा, क्योंकि इसके जो admit card का लिंक है वो जारी कर दिया गया है। रोल नंबर के माध्यम से ही आप अपना admit card download कर पाएंगे, बिना रोल नंबर के आप admit card download नहीं कर पाएंगे। ज़्यादा नहीं, पाँच से दस दिन का वेट कर लीजिए, उसके बाद आप अपना admit card download कर पाएंगे। ठीक है, तो छोटा सा वीडियो तो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें, और चैनल पर पहले आप विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकॉन होगा उसको भी दबा लें। इससे आने वाली सारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।